हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का स्वागत है आज की इस वीडियो में। दोस्तों, ये वीडियो बहुत ही आपके लिए खास होने वाली, जो भी b.Ed फर्स्ट ईयर में एडमिशन लेने वाले हैं या बीटीसी में भी लेने वाले हैं, ठीक है। तो इस वीडियो को पूरा देखना। ये आपका b.Ed फर्स्ट ईयर का जो सिलेबस है उसको हम डिस्कस करेंगे, कैसे कैसे आपको फाइल तैयार करनी होगी, कैसे लेसन प्लान आपको तैयार करने और क्या-क्या आप फर्स्ट ईयर के अंदर पढ़ोगे और किस तरीके से आपका जो है नंबर आपको लगभग 80 प्लस आपको जो है खुद से पढ़ के भी आप ला सकते हैं, और कैसे कैसे मैंने लेसन प्लान तैयार किए, फाइल तैयार की, और कैसे मैंने अपने जो शॉर्ट नोट्स है आपके, आपके b.Ed फर्स्ट ईयर के लिए, जो कि आपके थ्योरी आपकी सबसे ज़्यादा ज़रूरी है आपकी मेन एग्जाम के लिए, कितना कितना आपको लिखना होगा वो सभी इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एक एक पॉइंट को। तो वीडियो को ध्यान से देखना इसमें, ठीक है। चलिएगा दोस्तों, मैं इसको थोड़ा सा इसको छोटा कर लेता हूँ। वीडियो को इसकी मत करना, क्योंकि देखिएगा अब आपके माइंड में ये चलता है कि कहाँ कहाँ पे ज़्यादा जो है गवर्नमेंट में नंबर ज़्यादा आता है या प्राइवेट वालों बच्चों का नंबर ज़्यादा आता है, तो वो सारा कन्फ्यूजन आपका दूर हो जाएगा। एक एक पॉइंट लूँगा, थोड़ा सा वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है। चलिएगा, सबसे पहले ले लेते हैं इसके अंदर भाई आपका यहाँ पे सब्जेक्ट को लेके देखिएगा, अलग वीडियो मैंने नहीं बनाया इसमें, सब्जेक्ट आपका अलग अलग देखिएगा इसमें। जैसे आपने अगर बीए किया है या बीएससी होम साइंस से आपने जो है किया होगा, ठीक है, बीएससी होम साइंस, तो आप आओगे कला वर्ग के अंदर। इसके अंदर आपका देखिएगा b.Ed के अंदर चार सब्जेक्ट आपके कंपलसरी होते हैं, वो अभी मैं आपको बताने वाला हूँ उसमें, ठीक है। और आपके दो हो गए आपके चॉइस वाले, यानी कि आप कला वर्ग में आते हैं तो दो आपको चॉइस करने होंगे। जैसे मैंने एक लैंग्वेज कर ली, जैसे आपका हिंदी है, इंग्लिश है या आपका संस्कृत है, इसमें एक सब्जेक्ट मैंने ले लिया, या इसके अलावा मेरे पास और सब्जेक्ट होगा एसएसटी होगा आपका, ठीक है। एसएसटी जैसे मेरे कॉलेज में एसएसटी था, बाकी कॉलेजों में देखिएगा जैसे अवध यूनिवर्सिटी है या आपका और यूनिवर्सिटी, उसमें ऐसे मिलता है आपका हिस्ट्री अलग ले सकते हैं, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, पॉलिटी, और आपका इसी के साथ साथ और कई सारे सब्जेक्ट है, आप होम साइंस वगैरह ले सकते हैं तो वो भी ले सकते हैं, और आपका दो सब्जेक्ट कोई भी आप ले सकते हैं, ठीक है। चलिएगा, अब इसके बाद अगर आप आते होगे विज्ञान वर्ग के अंतर्गत आपका, तो आपने बीएससी के अंदर आपका BSc math, physics, chemistry, math और आपका जो है बायो वगैरह आपने पढ़ा होगा। बायो वगैरह आएगा तो वो आप बायो ले लेना, आपको अगर आपके कॉलेज में होगा, वैसे लगभग सभी कॉलेजों में होता है। बाकी नहीं तो आपके पास जो दो चॉइस वाले होंगे वो होगा आपका एक आपका फिजिक्स होगा, केमिस्ट्री होगा और आपका मैथ होगा। तीन में से आप कोई भी दो ले सकते हैं, वो आपकी इच्छा है, ठीक है। चलिएगा, इसी के साथ साथ आपका यहाँ पे अगर आप आते होगे कॉमर्स के अंदर, तो जैसे मेरे कॉलेज में जो है कॉमर्स का सब्जेक्ट नहीं है, अकाउंट वगैरह जो इसमें होता है मेरे कॉलेज में नहीं था, तो उन्होंने क्या लिया था, एक लिया था यहाँ पे एसएसटी और दूसरा लिया था उन्होंने मैथ भाई आपका, ठीक है, क्योंकि मैथ कॉमर्स वाले बच्चे पढ़ के आते हैं कॉमर्स के अंदर तो वो ले सकते हैं। बाकी आपका, आपके कॉलेज में अगर कॉमर्स होगा तो आप मैथ और कॉमर्स ले सकते हैं, कोई भी दो सब्जेक्ट बहुत ही आसानी से। इसके बाद आपका एग्रीकल्चर वाले क्या लेंगे, जैसे मेरे कॉलेज में एग्रीकल्चर भी नहीं था, बीएससी होम साइंस यानी कि होम साइंस भी नहीं था मेरे कॉलेज के अंदर, ठीक है। तो आप क्या लोगे भाई आपका, आप यहाँ पे मैथ ले सकते हो, आपका फिजिक्स है, केमिस्ट्री है और आपका जो है बायो, आपकी फिर इच्छा होगी, ठीक है, केमिस्ट्री वगैरह आप ले लोगे या आप बायो वगैरह, क्योंकि आप एग्रीकल्चर के अंदर जो है फिजिक्स भी पढ़ते हो, आपका केमिस्ट्री भी होती है, तो वो आप ले सकते हैं। बाकी बीटेक वगैरह वाले क्या लेंगे, तो आपका मैथ और फिजिक्स केमिस्ट्री इसमें से ले सकते हैं। बीसीए वाले क्या लेंगे, बीसीए वाले भी आपका भाई फिजिक्स केमिस्ट्री और मैथ आपका ले सकते हैं, ठीक है, इन्हीं से इनको फायदा रहेगा। चलेगा, तो इसमें आपका हो गया इसमें। इसके बाद ये सब्जेक्ट है आपके, जो मेरे पास सब्जेक्ट थे वही लगभग आपके पास रहेंगे, ठीक है, केवल दो ही आपका चेंज होगा, वो सभी का होता है। देखिएगा मेरा जो b.Ed ये फर्स्ट ईयर का जो सब्जेक्ट था, ये चार तो कंपलसरी जो ऊपर ले वो कंपलसरी सभी के लिए। कंटेम्प्रेरी इंडिया एजुकेशन आपका फिलोसफिकल, और इसके बाद आपका थर्ड पेपर हो गया, फोर्थ आपका ये हो गया टीचर टीचिंग एंड टेक्नोलॉजी, ठीक है, इसमें आपका सब वही पढ़ोगे आप कंप्यूटर के बारे में आपका, और ईमेल जीमेल आपका पूरा फुल इसके अंदर पढ़ना होता है, ठीक है। चार सब्जेक्ट हो गए आपके ये, ठीक है, कोड एक दो तीन चार। उसके बाद जो दो कंपलसरी लेने थे मुझे, जैसे मैं कलर वर्क के अंदर आता हूँ तो मैंने जो लिया था वो लिया था पैडागोजी ऑफ हिंदी और पैडागोजी ऑफ सोशल साइंस। कहीं पे पैडागोजी ऑफ होम साइंस भी हो सकता है, या पैडागोजी ऑफ आपका जैसे हिस्ट्री हो सकता है, ज्योग्राफी हो सकता है, पॉलिटी हो सकता है, इकोनॉमिक्स हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, तो आप ले लीजिएगा। Pedagogy of math, pedagogy of science हो सकता है, pedagogy of chemistry, pedagogy of physics आपका कुछ भी हो सकता है, पैडागोजी ऑफ एग्रीकल्चर तो आप ले सकते हैं, ठीक है। चलिएगा, मैंने अपने अकॉर्डिंग बताया था। बाकी ये आपका जो है ये वाइवा वगैरह और आपके प्रैक्टिकल के नंबर वो अभी हम डिस्कस करेंगे। तो ये आपके हो गए सब्जेक्ट। आपके कितने आपके पेपर होते हैं आपके फर्स्ट ईयर के अंदर आपके छह पेपर होते हैं। और कुछ यूनिवर्सिटी में जैसे आपका जैसे सीसीएस वगैरह है और आपका जैसे अवध यूनिवर्सिटी यहाँ पे ईयरली होता है पेपर, और कुछ यूनिवर्सिटी ऐसे जहाँ पे आपका सेमेस्टर वाइज होता है, तो सेमेस्टर आप देख लीजिएगा किसको सेमेस्टर वाइज करनी है, ठीक है। और ये इनका पेपर है आपका, देखिएगा समकालीन भारत एवं शिक्षा। इसके अंदर क्या पढ़ना होता है आपको, आपकी वैदिक कालीन शिक्षा कैसी थी, ठीक है। इसके बाद आपको जैन कालीन शिक्षा कैसी थी, बौद्ध कालीन शिक्षा कैसी थी, मुस्लिम कालीन, उसके बाद आपका जो है मध्यकालीन शिक्षा, मुगलों के समय शिक्षा कैसी थी, ठीक है ना, और आधुनिक भारत में कैसी शिक्षा रही आपकी अंग्रेजों के टाइम पे, और वर्तमान में क्या किस प्रकार की शिक्षा है। तो पूरा ये जो पेपर होगा पूरा एक ही फॉर्मेट में चलता है। अगर आप इसके नोट्स तैयार करना चाहते हैं तो बहुत ईजी में हो जाएगा, अभी मैं आपको बताने वाला हूँ। सेकंड पेपर देखिएगा, शिक्षा के दार्शनिक एवं समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य में, इसमें आपका ये सेकंड पेपर है इसमें, ठीक है। इसमें वही पढ़ना होगा आपको, गांधी जी के बारे में, टैगोर जी के बारे में, रूसो और प्लूटो के बारे में आपको, ठीक है, यही सब इसमें देखना होगा। दर्शन और शिक्षा के संदर्भ में आपको देखना होगा। थर्ड पोर्शन जो है आपका ये, सॉरी आपका पेपर अधिगम कर्ता के रूप में विकास आपका, ठीक है, इसमें पूरा पेपर होता है अधिगम, है ना, ठीक है। और इसी में आपका पढ़ना होगा हमको, इसमें जैसे आपका प्रतिभाशाली बालक कैसे है, समावेशी शिक्षा क्या है आपका, पिछड़े बालक क्या है, अपवंचित बालक क्या है, इसमें वो सब इसके अंदर पढ़ना होगा, ठीक है। एनसीईआरटी क्या है आपका और एससीईआरटी क्या है, और इसके अंदर आपका जैसे मिड डे मील वगैरह सब इसी के अंदर होता है, ठीक है, चलेगा। इसके बाद आपका ये पेपर है आपका फोर्थ पेपर, शिक्षण, शिक्षक शिक्षण एवं तकनीकी, यानी कि शिक्षक किस प्रकार तकनीकी का प्रयोग शिक्षण में अपने कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा पेपर है ये आपका। और आज के टाइम पे तो देखिएगा जैसे यूट्यूब है, फेसबुक है, ऐप है, क्लासें चल रही है, ये सब आपकी क्या है, ये तकनीकी है। इसमें प्रोजेक्टर वगैरह, इसमें आपका फेसबुक है आपका, ये इंस्टाग्राम, ये सब इसी के अंदर आएगा। आपका जीमेल है, ईमेल है आपका, ठीक है, ये सब इसी में आता है, ठीक है, पढ़ना होगा इसके अंदर। इसके बाद पैडागोजी ऑफ हिंदी, ये आपको पढ़ना होगा, ठीक है। इसके बाद अभी हम बात करेंगे नेक्स्ट पोर्शन में कैसे आपको नोट्स तैयार करना है। देखिएगा गवर्नमेंट या प्राइवेट कॉलेज अच्छे, भाई अच्छे दोनों कॉलेज अच्छे होते हैं, ठीक है। यहाँ पे केवल दस हज़ार फ्री सीटें हैं आपकी गवर्नमेंट के अंदर, गवर्नमेंट या एडिड कॉलेज में, उन पे फीस जो है नामात्र की लगती है। बाकी आपके प्राइवेट कॉलेज भी बहुत अच्छे होते हैं, यानी कि कोई भी ऐसा नहीं कि यानी कि प्राइवेट गवर्नमेंट ही ज़्यादा बेहतर है, गवर्नमेंट ही ज़्यादा बेस्ट करते हैं, ऐसा कुछ नहीं। बहुत सारे इस बार भी अभ्यर्थी ऐसे जिनकी अच्छी रैंक एक एक हज़ार रैंक है, वो आपके प्राइवेट में b.Ed कर रहे हैं, ठीक है। वजह आप जानते हैं, थोड़ा सा उनको लगता है कि जाना पड़ेगा ज़्यादा। इसके बाद देखिएगा आपका प्रैक्टिकल वगैरह के मार्क्स आपका, तो भाई प्रैक्टिकल में फुल मार्क्स दिया जाता है। मैं ये नहीं कहूँगा कि कहीं पे नंबर कम दिया जाता है, हो सकता है कि आपके पास साथ कुछ ऐसा हुआ हो या आपके आसपास कोई ऐसा कॉलेज हो जहाँ पे कम दिया जाता हो, लेकिन ऐसा नहीं है। चलिएगा b.Ed फर्स्ट आपका सेमेस्टर और वार्षिक, वार्षिक भी होता है आपका और सेमेस्टर वाइज भी आपका, ठीक है। चलिएगा इसके बाद देखिएगा b.Ed के अंदर आपका सबसे ज़्यादा जो पूछा जाने वाला क्वेश्चन है, कितनी परसेंटेज बन जाते ग्रुप के अंदर भी आप यही बात करते हो, प्राइवेट में ज़्यादा परसेंटेज बनते, गवर्नमेंट में नहीं बनती। तो भाई देखिएगा मेरा गवर्नमेंट था और देखिएगा फर्स्ट ईयर के अंदर सत्तर प्लस और सेकेंड ईयर के अंदर जो है एट्टी प्लस मार्क्स था, ऐसा नहीं है। और ये जब था कि फर्स्ट ईयर के अंदर मुझे ये नहीं पता था कि किस तरीके से कॉपी को लिखना है, फॉर्मेट आपका क्वेश्चन, क्योंकि सोलह सोलह नंबर के क्वेश्चन होते हैं तो और मेरा क्या हुआ था फर्स्ट ईयर के अंदर फर्स्ट जो पेपर था उसके अंदर एक लॉन्ग क्वेश्चन छूट गया था। तो इस तरह की जो है ना ये समस्या आती है। तो सेकेंड ईयर के अंदर जैसे हम पे आए सेकेंड ईयर में तो ये सब समस्या खत्म हो गई थी, यानी कि फर्स्ट ईयर के बाद ही खत्म हो गई थी जैसे हमने फर्स्ट पेपर दिया। तो परसेंटेज वगैरह आपकी भी जो है फर्स्ट ईयर के अंदर पिछहत्तर प्लस अस्सी तक जाएगी, आपकी सेकेंड ईयर के अंदर आपकी अस्सी तो नॉर्मल आ जाएगी। अगर आप अच्छे हैं पढ़ने में, अच्छी मेहनत आपने थ्योरी पे की है तो अस्सी तो आ जाएगी। अगर आप ज़्यादा मेहनत करते हैं, बहुत अच्छे आप पढ़ने में, यानी कि जो भी आप पढ़ते हो वो सब कुछ याद हो जाता है और कॉपी को अच्छे से लिखते हो, तो ये मानिए कि कम से कम पिचासी परसेंट आपका आएगा, क्योंकि बीटीसी के अंदर आपका नब्बे नब्बे और अट्ठासी परसेंट आता है बिल्कुल चलेगा। जैसे आपके कुछ कमेंट ले लेते हैं दो तीन इसमें आपका, सर मैंने बीएससी मैथमेटिक्स से किया है, b.Ed में हिस्ट्री पॉलिटी या ज्योग्राफी ले सकता हूँ। भाई आपको फ़ायदा नहीं होगा। अगर आपने बीएससी मैथ से किया है तो आपके पास जो है ना आप टीजीटी दे सकते हो, टीजीटी आप मैथ से दे सकते हो, मैथ से दे सकते हो या फिजिक्स केमिस्ट्री से दे सकते हो, दोनों आप उससे दे सकते हो या मैथ से दे सकते हो। आप हिस्ट्री वगैरह ज्योग्राफी लेके क्या करोगे, तो आप इनसे दूर रहिएगा और ना ही आप ले सकते हैं। इमरजेंसी है कि आप ले लो, नहीं तो कोई फायदा नहीं होगा इसके अंदर। चलेगा अगला कमेंट यहाँ पे रुबल जी का है, इसमें मैथमेटिक्स से कर सकता हूँ क्या, मेरे पास जो है मेन सब्जेक्ट, एक सेकेंड रुकिएगा। अच्छा रुबल जी का क्वेश्चन ये है कि मेरा मेन सब्जेक्ट मैथ नहीं था और कंप्यूटर साइंस था और कंप्यूटर से टीचर बनना मुश्किल है पाँचवीं या टेंथ क्लास का। तो देखिएगा रुबल जी आप ऐसा करिएगा, तो आपके पास ना साइंस, कंप्यूटर साइंस का जो टीचर है ना बनना बहुत ही ईजी है, क्योंकि देखिएगा एलटी ग्रेड के अंदर आपकी जो वैकेंसी आती इस बार, पिछली बार जो आई थी वो लगभग 1200 के आसपास उसमें थी। कितनी वैकेंसी थी? 1200 थी। और उसमें से लगभग जो है अभी तक का जो आंकड़ा है वो केवल और केवल 36 वैकेंसी फुल ही हुई है। क्योंकि देखिएगा जो आपके बीसी है, एमसीए, बीटेक वाले जो है b.Ed नहीं करते, और इसके लिए क्या मांगा था, इसके लिए मांगा था इसमें b.Ed अनिवार्य, लगभग के पास नहीं थी। फिर उसके बाद क्वालिफाई करना होता है, पेपर में निगेटिव होती है, तो आप जो है आप हो सके तो कंप्यूटर से करें, बाकी आप मैथ से कर सकते हैं, ठीक है, मैथ से तो आप कर सकते हैं, लेकिन आप इसको मत छोड़िएगा। एलटी ग्रेड आप जो दोगे वो आप कंप्यूटर साइंस से दोगे, ठीक है, चलिएगा। बाकी आपको टीजीटी वगैरह में थोड़ा दिक्कत होगा क्योंकि उसके लिए मैथ फिजिक्स केमिस्ट्री अनिवार्य हो, ठीक है, चलिएगा। इसके बाद अगला यहाँ पे कमेंट है, बीए में मैथ नहीं था, b.Ed मैथ ले सकती हूँ प्लीज़, कोई फ़ायदा नहीं है भाई नैन्सी जी आपका, ठीक है, जो बीए में था उसी से टीजीटी की आप जो है तैयारी करिएगा, एम, ठीक है, चलिएगा। और एलटी ग्रेड वगैरह आएगा वो सब अपना मेन सब्जेक्ट पे आता है पूरा पेपर।
चलिएगा प्रैक्टिकल में कितना मार्क्स मिलता है तो प्रैक्टिकल में लगभग फुल अच्छा मार्क्स दिया जाता है, लगभग आपका पिचासी परसेंट नब्बे परसेंट आपका मार्क्स दिया जाता है। फिर इसके बाद कुछ को जो बच्चे होते हैं आपके, आप समझ सकते हो क्लास के अंदर उनको पचानवे परसेंट तक नंबर दिया जाता है। मेरा भी लगभग जो है नब्बे परसेंट के आसपास था प्रैक्टिकल के अंदर। कितनी फाइलें बनेगी तो फ़ाइल जो बनती है फ़र्स्ट ईयर के अंदर, ये लगभग आपकी दस फ़ाइल बनेगी फ़र्स्ट ईयर के अंदर और लगभग आपकी दस फ़ाइल बनेगी सेकेंड ईयर के अंदर। तो ये पूरी की पूरी जो फ़ाइल है मैंने आपका फोटो कॉपी करके इनको रखवाया था भाई आपका, ठीक है। ये आपका पूरा हिंदी की फ़ाइल है और पूरा इंग्लिश की और आपका फर्स्ट पेपर सेकंड पेपर पूरा ये कंप्लीट आपका, ठीक है। और इसी के साथ साथ देखिएगा यहाँ पे आपके लेसन प्लान आपके, ठीक है, जो टीचिंग आपकी होगी, तीन तरह की टीचिंग होगी उसमें आपका, थोड़ा सा मैं आपको बता दूँ। सबसे पहले होगी आपकी माइक्रो टीचिंग आपकी प्रैक्टिस के लिए, आपके जो स्किल है उसको सुधारने के लिए आपका आपके स्कूल में ही करवाया जाएगा, कॉलेज में करवाया जाएगा। आपके जो मतलब शिक्षक है वहाँ पे और आपके आसपास जो अब आपके जितने भी फ्रेंड सर्किल में होते हैं वो सब बैठते हैं और आपके टीचर वगैरह आपको ऑब्जर्व करते हैं उसमें। ये लेसन प्लान आपको सबसे पहले आपको जो माइक्रो टीचिंग में होगा वो आपको पाँच पाँच आपको बनाने होंगे, यानी कि दो पैडागोजी सब्जेक्ट है, पाँच जैसे मेरा हिंदी का हुआ, पाँच मेरा एसएसटी का, आपके मैथ के हो सकते हैं, केमिस्ट्री के हो सकते हैं, फिजिक्स के हो सकते हैं, ठीक है। इसके बाद आपको पाँच पाँच फिर आपको तैयार करने होंगे। ये होगा आपका सिमुलेशन टीचिंग होगा इसमें। इसके अंदर भी आपको पढ़ाना होगा क्लास के अंदर, वही उन्हीं को पढ़ाना होगा जो आपके मित्रगण होंगे पूरे, ठीक है। इसके बाद आपको जो है ना पंद्रह और पंद्रह लेसन प्लान आपको तैयार करने होंगे। ये आपकी होती है मैक्रो टीचिंग, यानी कि आपको अन्य स्कूल में पढ़ाने के लिए भेजा जाएगा। आपका जो स्कूल है वो पांचवी क्लास, छठी क्लास, सातवीं, आठवीं या दसवीं तक भी हो सकता है। तो हमें तो लगभग छठी से आठवीं तक का जो स्कूल था उसमें आपका भेजा गया था। तो इसके अंदर जैसे मेरा पूरा लेसन प्लान मैंने तैयार किया था, लगभग मेरा जो है दस बीस और लगभग भाई पचास साठ के आसपास हुआ था। तो मैंने पूरा फोटोकॉपी तैयार करके इसका जो है रखवा लिया था, जिससे आपको भी हेल्प हो सके, और यहाँ पे यूट्यूब वगैरह पे आपका इनको जो है डाल दिया गया था, ठीक है। तो ये लगभग आपकी दस पंद्रह फाइल है फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर की पूरी, ठीक है। तो आप टेंशन मत लीजिएगा, पूरे फॉर्मेट यही चलते हैं लगभग, और लगभग एक एक लाख वीडियो देखा है इसका जो फाइलों का, बहुत सारे कॉलेजों में जैसे मैंने पता भी किया, कॉल भी आते हैं, तो इसी ये जो फाइल होती है ना इनको ही बनाया गया है, और कुछ फाइल जो है बच्चे खुद से भी तैयार करते हैं, ठीक है। चलिएगा, इसके बाद फाइल मैंने बता दी किसने कितने लेसन प्लान आपको तैयार करने हैं।
फिर ये आपको कैसे करने होंगे, जैसे पेडागोजी ऑफ हिंदी है या एसएसटी है, तो उसके अंदर मान लीजिएगा कोई आपने टॉपिक लिया बाबर, बाबर के बारे में जो माइक्रो प्लान है आपका उसमें पाँच क्वेश्चन तैयार करने, उसके बाद आपका मुश्किल से पाँच मिनट में होगा। उसके बाद आपका सेकंड जो लेसन प्लान थे पाँच पाँच, वो आपके दस दस मिनट के आसपास हो गए, दस पंद्रह मिनट। और उसके बाद आपका जो मैक्रो वाले होते हैं अन्य स्कूल के लिए, वो थोड़ा सा ज़्यादा बड़े होते हैं, लगभग पाँच पाँच पेज का होता है। पेपर में कितना पेज लिखना है, तो कितना पेज लिखा जाए कि आपका नंबर अच्छा आएगा, तो इसको अभी हम बाद में डिस्कस करेंगे। देखिएगा शॉर्ट नोट्स कैसे तैयार करना, अभी मैं आपको दिखाने वाला हूँ कैसे आ, ये जो नोट्स तैयार करना आपको। ये थोड़ा सा मैं प्रैक्टिकल के आपको नंबर दिखा दूँ। ये बीस बीस नंबर का था फर्स्ट ईयर के अंदर भाई आपका बीस में से अट्ठारह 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 सत्रह अट्ठारह अट्ठारह उन्नीस, यानी कि अट्ठारह एवरेज दिया है। और फर्स्ट ईयर के अंदर जो प्रैक्टिकल होता है ना 220 का होता है, सेकंड ईयर के अंदर होता है 460 नंबर का प्रैक्टिकल। थ्योरी आपकी जो फर्स्ट ईयर के अंदर होती है, मैंने लिखा था 400 नंबर की थ्योरी, सॉरी कितने का होता है थ्योरी के अंदर पेपर होगा 480, और सेकंड ईयर के अंदर जो आपका पेपर होगा ना वो होगा आपका फर्स्ट ईयर का 480 का पेपर, और आपका जो 240 है और 220 का होगा प्रैक्टिकल। सेकंड ईयर के अंदर आपका जो थ्योरी होगी वो होगी आपकी 240 की और प्रैक्टिकल होगा 460 का। तो नंबर भाई आपका भरमार आपका बनेंगे। बस आपको जो है पेपर का फॉर्मेट देख लीजिएगा पहले इसमें, जैसे आपका ये पेपर है इसमें तो आपका जो खंड ए होगा इसके अंदर आपके चार क्वेश्चन हो गए, इसके अंदर आपका सॉरी आपका कितने क्वेश्चन दिए इसके अंदर छह क्वेश्चन दिए हैं अथवा करके आपको केवल तीन सोल्व करने हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन देख लीजिएगा पेपर के अंदर से, और यूनिट होती है पांच आपकी। इसके बाद आपके सेकंड में आपके आठ क्वेश्चन, सॉरी आपका पांच क्वेश्चन आएंगे, थोड़ा सा फॉर्मेट गलत है इसमें। कितने आएंगे आपके, वो आएंगे पांच क्वेश्चन, उसमें से आपको चार सोल्व करने होंगे। इसके बाद दस क्वेश्चन आएगा, दस में से आपको आठ सोल्व करना होगा, ठीक है। एक फॉर्मेट अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ, देखिएगा ये पेपर का फॉर्मेट है, पेपर था ये आपका लॉन्ग क्वेश्चन, जैसे समावेशी शिक्षा का अर्थ क्या है, आवश्यकता क्या है, महत्व और महत्व जो है इसका विस्तार से समझाना, इसमें समझाइए। इसके बाद इसमें सेकंड दिया है वो कर लो, या अथवा दूसरा ये करना आपको। इसके बाद तीसरा क्वेश्चन, सहयोगी अधिगम क्या है, यानी कि साथ मिलकर जो है सीखना, ठीक है। इसके विभिन्न सिद्धांत कौन से, इसकी विशेषता, सीमा, यानी कि तीन फेज मतलब दो तीन पार्ट में ये क्वेश्चन होता है। इसके बाद दृष्टि बाधित बालकों के लिए जो है कक्षा प्रबंधन प्रक्रिया की विस्तृत रूपरेखा का वर्णन, आपका दृष्टि बाधित के लिए कैसी शिक्षा जो है, कैसा मतलब कक्षा का जो है वातावरण किया जाए, जैसे लुइस ब्रेल उनकी एक पद्धति थी, यानी कि जो दृष्टिबाधित बालक है उनको सिखाया जाता था, ठीक है। समावेशी शिक्षा के संवर्धन हेतु समावेशी शिक्षक की भूमिका की विवेचना आपको करनी होगी, ये क्वेश्चन आपका है। प्रतिभाशाली बालकों हेतु शैक्षिक प्रावधानों की विवेचना कीजिए, जो मतलब अच्छे बच्चे हैं, गिफ्टेड चिल्ड्रन, इसमें विशिष्ट शिक्षा, मानसिक रूप से पिछड़े बालक आपके, ठीक है, या मंदबुद्धि बालक आपके। तो ये आपके क्वेश्चन। इसके बाद जो दस क्वेश्चन आते हैं आपके, वो आते हैं आपके या तो ये वन वर्ड में आते हैं या आपका सही या गलत में आते हैं, सत्य है सत्य है। दस में से आपको आठ करने होंगे और आठ क्वेश्चन हो गए आपके सोलह नंबर के। जो पहला क्वेश्चन होता है, पहला जो क्वेश्चन है भाई आपका, इसमें तीन क्वेश्चन सोल्व करने होंगे और एक क्वेश्चन होगा आपका सोलह नंबर का, ठीक है। इसके बाद आपका पांच में से आपको चार करने होंगे और ठीक है चार क्वेश्चन, एक जो क्वेश्चन होगा ये होगा आपका लगभग चार, चार नंबर का होता है, ठीक है, यानी कि आपका सोलह हो जाएगा, ये भी आपका ये हो जाएगा आपका अड़तालीस पहले वाला, और दूसरे में आपका आठ क्वेश्चन पूछा जाएगा और एक क्वेश्चन होगा आपका दो नंबर का, यानी कि सोलह का ये हो जाएगा, फिर इसके बाद आपका सोलह का ये और आपका अड़तालीस का हो जाएगा पहला जो, ठीक है। यानी कुल मिला के जो पेपर आपका तैयार होगा फ़र्स्ट ईयर का वो होगा आपका अस्सी नंबर में से, अस्सी नंबर में से प्रैक्टिकल में आपके अट्ठारह उन्नीस आने हैं, जितनी मेहनत करनी आपको फर्स्ट पेपर में करनी। इसमें भी आपका ये जो सोलह नंबर है ना, ये थर्ड क्वेश्चन जो होगा उसको उठा के सबसे पहले में करना होगा, सबसे पहले आपका। वजह क्या है, क्योंकि सोलह के अंदर देखिएगा मेरा फ़र्स्ट ईयर के अंदर कभी भी जो है मेरा लगभग इसके अंदर कभी चौदह नंबर, कभी जो है इसमें इस तरीके से नंबर आता था पंद्रह, ठीक है। अगर आपका पहले ही आपका शॉर्ट क्वेश्चन आपका किया जाएगा तो आपका जो पूरी कॉपी चेक होगी, फिर आपको बहुत ही अच्छे मार्क्स दिए जाएंगे। इनमें आपका फुल नंबर आ गया, उसके बाद आपका जैसे फिर ये करो आप शॉर्ट वाले, ठीक है, इसको लगभग डेढ़ डेढ़ पेज का करना होगा, एक पेज का करना होगा। लॉन्ग क्वेश्चन ही आपका, ये आपको चार पेज का करना है, तो कुल मिला के दो पेज पे आपका ये हो गया शॉर्ट। सबसे पहले में ये करना होगा। कुछ गलतियां करते हैं, पहले लॉन्ग कर दिया, फिर आपका ये कर दिया, ये आपका बीच वाला पोर्शन, फिर आपका शॉर्ट कर दिया, जैसे आपका क्रम से दिया। लेकिन ऐसे मैंने कभी नहीं किया और यही वजह रही कि थोड़ा सा जो मुझे नंबर है वो मुझे मेरे अकॉर्डिंग तो मुझे बेहतर मिला, ठीक है। अब देखिएगा, अब देखिएगा आपको कैसे आपके खुद के शॉर्ट नोट्स तैयार करने होंगे, जैसे मैंने किया है। देखिएगा लगभग मेरा फ़र्स्ट ईयर के अंदर ये पूरा लगभग तीस बत्तीस पेज का पूरा, ठीक है, ये पूरा नोट्स था फ़र्स्ट ईयर का, ठीक है, सभी पेपर का, पाँच छः जो पेपर थे मेरे। तो कैसे मैंने नोट्स तैयार किए थे, जैसे आपका ये जो पेपर है ना, ये आपका इसमें क्वेश्चन है जैसे प्राचीन भारतीय शिक्षा, इसमें वैदिक कालीन शिक्षा की विशेषता, इसका उद्देश्य क्या है, इसके दोष क्या है। तो देखिएगा जैसे मैंने विशेषता इसमें लिखा है, ठीक है, उपनयन संस्कार इसमें, या आपका विद्या आरंभ, ये जो संस्कार था ये क्या था, समावर्तन संस्कार ये आपका, ठीक है, जो यानी कि बच्चे का जब एक तरीके से एडमिशन बोला जाता है या उसको विद्यालय ले जाया जाता है गुरु के पास उसमें, तो वो था उपनयन संस्कार। इसमें विद्यारंभ संस्कार आपका पाँच वर्ष की आयु में होता था। इसके बाद आपका समावर्तन संस्कार ये होता था जब बच्चे की जो एक जो शिक्षा वो पूरी हो जाती थी, वैसा शिक्षा दी जाती थी, ठीक है, बच्चे कुछ पढ़ने के बाद ऐसा काम कर सके, खुद का रोजगार भी कर सके। इसके बाद कक्षा नाटकीय विधि, यानी कि बच्चे जो नाटक करके सीखते थे, ठीक है। इसके बाद आपका विद्यार्थियों के जीवन संबंधी नियमों में कठोरता थी पहले, ठीक है, यानी कि सुबह किस टाइम उठना होगा, फिर क्या क्या आपको दैनिक कार्य करने होंगे, ये सब। गुरु शिष्य संबंध आपका कैसा था, तो इसमें आपको लिखना होगा पूरा फॉर्मेट। तो मैंने ऐसे शॉर्ट नोट्स आपके तैयार किए। इसके बाद उद्देश्य क्या है, संस्कारों का विकास करना, ज्ञान अनुभव का समन्वय, आत्मा की प्रवृत्ति पवित्रता का विकास करना, चरित्र का निर्माण करना, भारतीय संस्कृति के संरक्षण का प्रयास किया गया। ये जो शिक्षा थी वैदिक कालीन या आपका प्राचीन शिक्षा, इसके कुछ दोष भी थे। लोक भाषाओं की उपेक्षा, स्त्री शिक्षा की उपेक्षा। स्त्री शिक्षा को पहले जो है मतलब जैसे आपका वेद आपने पढ़े होंगे, जैसे आपका इतिहास के अंदर ऋग्वेदिक काल में जो है ऋग्वेद के टाइम पे आपका जो है उस समय स्थिति अच्छी थी, बाद में थोड़ा इनकी जो स्थिति है वो आपका सही नहीं थी, यानी कि उसको जो है स्त्री शिक्षा की जो अवहेलना होने लगी। इसके बाद रटने पर बल इसमें दिया जाता है, ये दोष है इसके। तो मैंने इस तरीके से पूरा क्वेश्चन को ऐसे फॉर्मेट किया। अब इसके अंदर शॉर्ट क्वेश्चन में क्या पूछेगा, उपनयन संस्कार क्या है, यानी कि पास ले जाना, यानी कि गुरु के पास ले जाना बच्चे को। कभी क्वेश्चन में पूछ लेगा विद्यारंभ संस्कार क्या था, समावर्तन संस्कार क्या था, या पूछ लेगा कि वैदिक कालीन शिक्षा की दो विशेषताएं बता दो, ठीक है, वैदिक कालीन शिक्षा के दो उद्देश्य बता दो, ठीक है, या ये आपका चार नंबर वाले क्वेश्चन में भी आ सकता है, दो में तो आएगा ये, चार में भी आएगा। कभी कभी ऐसा होगा ये आपका लॉन्ग के सोलह में भी आ जाएगा, ठीक है, ये चार में भी आ जाएगा और ये शॉर्ट में आपका दो में भी आ जाएगा। तो आपको लॉन्ग क्वेश्चन तैयार करना है इस फॉर्मेट में अपना, ठीक है। और ये जो आपका फॉर्मेट है ना, ये आपका पूरा आप पेपर ऐसे तैयार कर सकते हो आप छह से सात दिन के अंदर। आप देखिएगा, आपने ये देखा होगा जब पेपर पूरे साल आप नहीं पढ़ते, पेपर के दस दिन पहले भी आप इतनी तैयारी कर लेते हो जो पूरे साल नहीं करते, खुद के नोट्स भी तैयार कर लेते हो, सब जो पढ़ते हो समझ में आता है। तो इसी तरीके से आपको तैयार करना होगा। और ये आपका जैसे ये क्वेश्चन था भाई, जैसे किशोर अवस्था, ये आपका टेट हो, सी टेट हो, सुपर टेट हो, हर जगह आएगा। आपका b.Ed के अंदर भी आएगा, आपका फ़र्स्ट ईयर के अंदर भी है, सेकंड ईयर के अंदर भी है। किशोर अवस्था की परिभाषा क्या है, ठीक है, परिभाषा अलग अलग जो मनोवैज्ञानिक है उनके अनुसार लिख देना। इसमें मैंने यहाँ पे मेंशन नहीं किया क्योंकि मुझे वैसे याद था। इसके बाद विशेषता क्या है, समस्या क्या है किशोर अवस्था की, ठीक है, इसमें इनकी समस्या के समाधान में शिक्षक की भूमिका क्या है। तो जैसे देखिएगा इसकी विशेषता क्या है, देखिएगा शारीरिक परिवर्तन होता है जब किशोर अवस्था होती है आपकी अट्ठारह साल, ठीक है, यानी कि मान सकते हैं एडोलसेंस इसको कहते हैं।
और इसमें मानसिक परिवर्तन भी होते हैं, कल्पना की जैसे हम है अट्ठारह साल के हो चुके हैं, आप भी जो है धार्मिक चेतना आएगी उसमें। इसके बाद बुद्धि का चरम विकास, आप जो पढ़ते हो वो सब कुछ याद रहेगा आपका। पहले क्या था, टेंथ ट्वेल्थ में आप याद करते थे, वो सब कुछ भूल जाते थे। ऐसे आपको नोट्स तैयार करना होगा। ये आप 10 से 12 पॉइंट आप लिखिएगा इसमें। एग्जाम के टाइम पे अगर आप 8 पॉइंट भी लिख दोगे ना, सीधा सीधा 8 पॉइंट लिखो और उसके अंदर ये आपकी हेडिंग है, इसके अंदर आप कुछ भी लिख दोगे। कुछ का मतलब ये है कि आपको पता है समायोजन की कमी क्या है। भाई ये जो है ना किशोर अवस्था, इसमें समायोजन की कमी होती है। आपने देखा होगा, मान लीजिएगा एक एग्जाम दिया, दो दिया, उसके बाद समस्या होती कि यार होगा नहीं होगा, ठीक है। इसके बाद विषम लिंगी से मिलने की इच्छा, मेल फीमेल से, फीमेल मेल से, तो ये सब समस्या आती है आपकी किशोर अवस्था की। मानसिक स्वतंत्रता, अपराध प्रवृत्ति की ओर झुकाव, ये सब इसमें पॉइंट है। समस्या इसमें क्या है, परिवार जीवन में कठिनाई, जटिल समस्याओं का सामना, अनियंत्रित व्यवहार, अपराधी प्रवृत्ति, ये इसमें समस्याएं हैं। तो ये इसके बाद किशोर अवस्था की शिक्षा कैसी होनी चाहिए, ठीक है, यौन शिक्षा उनको दी जाए, सह शिक्षा की व्यवस्था हो जिसमें लड़के लड़की साथ पढ़े। इसके बाद शारीरिक गति के विकास के लिए शिक्षा इसमें दी जाए, आदर्श लोगों की जीवनी और साहित्य पढ़ने की व्यवस्था की जाए इनकी शिक्षा में, ठीक है। तो आपको ऐसे क्वेश्चन तैयार करने होंगे। जैसे मान लीजिएगा आदर्श लोगों की जीवनी, गांधी जी की, विवेकानंद जी की जीवनी पढ़ेंगे किशोर अवस्था में, ठीक है, यानी कि इनकी शिक्षा में शामिल होगे तो ऑटोमेटिक इनका जो माइंड है ना वो बदल जाएगा, ठीक है। फिर अपराध प्रवृत्ति जो है ना वो हावी नहीं होगी। फिर किशोर अवस्था में शिक्षक की भूमिका, जितने भी देखेगा आपके सबसे अच्छे जो शिक्षक है वो आपका भला चाहेंगे, वो हर तरीके से आपको सपोर्ट करेंगे, तो उसमें ये लिखना होगा। आप ये लॉन्ग क्वेश्चन हमने तैयार किया, जैसे आपका कभी कभी पूछ लेगा किशोर अवस्था की दो विशेषताएं, कभी किशोर अवस्था की समस्या है, कभी कभी एक लॉन्ग क्वेश्चन में पूछ लेगा कि आपका किशोर अवस्था में शिक्षक की भूमिका क्या हो, ये पूरा एक लॉन्ग क्वेश्चन बना के पूछ लेगा। तो इस तरीके से आपको नोट्स तैयार करना होगा। गांधी जी के दर्शन, और ये जो फॉर्मेट है ना पूरे आपके, मैं आपके टेलीग्राम पे डाल दूंगा, आपको बहुत हेल्प मिलेगी। और रही बात आपकी कितने पेज आपको लिखने होंगे इसमें, तो रही बात आपका देखिएगा भाई, आपका शॉर्ट मैंने बताया आपको, शॉर्ट के लिए दो पेज में आप कंप्लीट कर लोगे। इसके बाद जैसे आपका लघु है, लघु के लिए एक पेज काफी है। देखिएगा मैंने एक से कभी ज्यादा नहीं लिखा, चार चार नंबर वाले में एक पेज लिखो बस। टाइम है, एक पेज ये करा, उसके बाद दूसरे पेज पे जाओ और दो तीन लाइन उस पे छाप दो, ऐसे करना। उसके बाद आपका सोलह नंबर वाला जो है ना, इसके अंदर मैंने कभी चार पेज से ज्यादा नहीं लिखा। चार पेज कैसे, तो चार पेज देखिएगा भाई, इसमें एक हो गया, यहाँ से क्वेश्चन शुरू करिएगा हेडिंग डाल के अच्छे से यहाँ तक, उसके बाद दूसरा पेज ये, उसके बाद तीसरा पेज हो गया ये आपका, ठीक है, चौथा पेज हो गया ये, ठीक है। अगर आपके पास टाइम है तो पूरा लिखिएगा इसको, टाइम कम है, ठीक है, तो आप साढ़े तीन पे कर दीजिएगा। इसमें ज़्यादा ही टाइम है तो चौथे पेज पे जाओ और तीन या चार लाइन लिखो बस, इतना आपको लिखना होगा, भरपूर आपको नंबर मिलेगा थोड़ा सा।
ये दिमाग में मत रखना कि मैं तीस पेज भर दूँ, अट्ठाईस पेज भर दूँ, नंबर मिलेगा। देखेगा बत्तीस पेज की कॉपी आती है और मेरा कभी भी देखेगा बीस या इक्कीस पेज से ज़्यादा नहीं लिखा गया। आपको पॉइंट टू पॉइंट लिखना होगा, ठीक है। जैसे आपका मान लीजिए क्वेश्चन आया मिड डे मील, ठीक है, मिड डे मील आपका आया, चार नंबर में क्वेश्चन आया, शॉर्ट में भी आ सकता है, चार नंबर वाला मैं बता दूं तो आपको क्या करना होगा। मिड डे मील पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पिचानवे में चला, ठीक है। इसका उद्देश्य क्या था, आप लिखिएगा नामांकन बढ़ाना प्राथमिक स्कूलों में, ठीक है। उसके बाद मिड डे मील का अर्थ लिख दीजिएगा। मिड का अर्थ होता है आपका मध्य, और डे का मतलब होता है दिन, और मील का मतलब होता है भोजन, यानी कि दिन के मध्य में मिलने वाला भोजन, ठीक है। फिर इसके बाद आपका यही आपको सब कुछ लिखना है। अगर आपने ये पॉइंट लिख दिए, उसके बाद थोड़ा थ्योरी लिखी इसको एक पेज में करके, बहुत अच्छे से आप इसको फॉर्मेट को तैयार करना, नंबर आपको भरपूर मिलेगा। ऐसा नहीं कि चार में से आपको दो मिलेगा, तीन नंबर मिलेगा आपको पूरा। इस तरीके से आपको थ्योरी में नंबर खींचना है। शायद वीडियो थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा हो गया। ऐसे ही आपको जो है नोट्स तैयार करना। देखिएगा टैगोर जी के जो दर्शन है, गांधी जी का दर्शन, उद्देश्य क्या है, सिद्धांत क्या है इनका, सेम फॉर्मेट बनता है पूरा। ये जो पेपर है ना दर्शन वाला, देखिएगा रूसो का दर्शन, इसके बारे में पहले लिखो, इनके विचार क्या थे, इनका उद्देश्य क्या था और इनका सिद्धांत क्या था या इसका प्रभाव क्या था, पूरा ऐसे आपको लिखना है। और ये नोट्स आपके मैं डालूंगा टेलीग्राम पे भी, और ये आपका जरूरी है नोट्स बनाना, ठीक है। रही बात आपकी बुक्स की, नोट्स की, तो आप नोट्स किसी भी पब्लिकेशन के ले लो, कोई भी बुक ले लो, लेकिन जरूरी अपना ये नोट्स तैयार करना, ठीक है। चलिएगा, फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर में मैंने ऐसे ही किया था और आशा करता हूँ कि आपको बहुत ही ज़्यादा आपको हेल्प मिली होगी इससे। और वीडियो अच्छा लगा तो आप लाइक करिएगा, कमेंट ज़रूर करिए, और अपने जो आपका इसमें कुछ कमी लगी वो बताइएगा, जो अच्छाई लगी वो बताइएगा। इसमें जो मेरा एक्सपीरियंस था वो मैंने आपके साथ शेयर किया। और कोई प्राइवेट कॉलेज से भी होगा वो भी लगभग भाई पिछहत्तर अस्सी परसेंट आराम से ला सकता है फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर के अंदर आराम से। चलिएगा, बाय बाय। लगभग वीडियो जो है लगभग तीस मिनट का हो गया, ज़्यादा हो गया ये।